वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. और आज अपनी डेट हो चुकी है 23 फरवरी। 23 फरवरी के क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं उनको हम लोग देख लेते हैं, उनकी लिस्ट बना लेते हैं। उसी के साथ साथ अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आपके सामने है। इस ग्रुप को ज्वाइन करके आप पीडीएफ ले सकते हो। साथ ही साथ आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि इस टेलीग्राम चैनल पे सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आती हैं, सारे डे वाइज की Current Affairs भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आप इसको फॉलो अप करके अपने Current Affairs को प्रॉपर तरीके से फॉलो कर सकते हो। ठीक है, वही हम लोग देख लेते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। अभी ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है तो किस किस को दिया है वो पढ़ेंगे। इंडिया ने जाम्बिया को, जाम्बिया एक अफ्रीका में कंट्री है, उसको क्या एड दिया है। बीआईटीज को हम यहाँ रिवाइव कर रहे हैं, यूएपीए, आईआरईडीए, ये सब के बारे में हम लोग कवर अप करेंगे। जैसे फर्स्ट आर्टिकल हमारा ज्ञानपीठ पे है। अभी देखो पूरे इंडिया का सबसे बड़ा लिटरेचर में अवार्ड, ठीक है, जैसे देखो पूरे इंडिया का वैसे तो सबसे बड़ा अवार्ड हमारा क्या है, भारत रत्न, लेकिन अगर लिटरेचर अवार्ड की मैं बात करूं तो वो है ज्ञानपीठ। तो वो ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 के लिए दिया है, जो कि इंडियन लिटरेचर में दिया जाता है। 1965 से अवार्ड चलता आ रहा है। भारतीय ज्ञानपीठ ये अवार्ड देती है, जिसमें 11 लाख रुपए, यज्ञ देवी की, वाग देवी की यहाँ पर एक प्रतिमा और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। और ये सेकंड टाइम ऐसा हुआ है कि ये अवार्ड संस्कृत लैंग्वेज के लिए और फिफ्थ टाइम ऐसा हुआ है कि ये अवार्ड उर्दू लैंग्वेज के लिए दिया गया है। ठीक है भाई, तो इस बार जो अवार्ड दिया गया है वो उर्दू पोएट और बॉलीवुड के राइटर गुलजार साहब को दिया गया और संस्कृत स्कॉलर जगत गुरु रामभद्राचार्य को ये अवार्ड दिया गया है। आप जानते हैं गुलजार उर्दू की क्या ऐसे, अ, जो है वो गजलें, पोएट्स लिखते हैं। आपको पता है कि हिंदी सिनेमा में भी बहुत अपने उनके चीजें जो है वो फेमस है। संपूर्ण सिंह कालरा उनका नाम है, रियल, अ, पेन नेम उनका गुलजार है। और ऐसे ही जगत गुरु रामभद्राचार्य जो कि एक असल में आध्यात्मिक नेता हैं, शिक्षक भी हैं, उन्होंने भी यहाँ पर 240 से ज्यादा पुस्तकें लिखी हैं। और साथ ही साथ वो चित्रकूट मध्य प्रदेश में है, जो कि तुलसी पीठ बना हुआ है, वहां ये पर रह के अपना संचालन करते हैं। ठीक है, जैसे आप जानते हैं गुलजार साहब को, गुलजार साहब को ऑलरेडी साहित्य अकादमी पुरस्कार, दादा साहब पाल-, फाल्के पुरस्कार, पद्म भूषण, नेशनल फिल्म अवार्ड सब दे चुके, मिल चुका है। जय हो जो अवार्ड है, सॉरी जय हो जो गाना है, सुना है ना, अ, जय हो करके है ना, वो वाला जो सॉन्ग है वो स्लम डॉग मिलियनेयर वाला बहुत फेमस हुआ था जो सॉन्ग, वो भी उनको ऑस्कर भी मिल चुका है, ग्रैमी अवार्ड भी मिल चुका है।
माचिस, ओमकारा, दिल से, गुरु, आंधी, ये सब मूवीज के लिए इनको ऑलरेडी अवार्ड दिए जा चुके हैं। कोशिश, परिचय, मौसम, इजाजत, मिर्जा गालिब, ये सब भी ऑलरेडी वो डायरेक्शन दे चुके हैं। तो काफी ज्यादा इनकी जो फिल्म की एक जो कहानी है वो बहुत लंबी रही है। वही मैं बात करूं जगत गुरु श्री रामभद्राचार्य की, ये भी 22 लैंग्वेजेस बोलना चाहते हैं और रामानंद को मानने वाले व्यक्ति हैं। संस्कृत, हिंदी, अवधी, मैथिली, इन सब लैंग्वेजेस में ये पोएम और राइटिंग वगैरह अपनी कर चुके हैं। तो इस टाइप से ये वाले आर्टिकल्स आप लोगों को दिमाग में रखने हैं। इस बार का किसको मिला है ये सब आपसे पूछा जा सकता है, एग्जाम में डायरेक्टली इस पे क्वेश्चन बन सकता है, राइट एवरीवन। तो ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। वही हम अपना सेकंड आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। इंडिया ने इस समय रिपब्लिक, अपनी जो इंडिया की रिपब्लिक है, उन्होंने जाम्बिया को जो वहां पे कॉलेरा आया है उसको निपटाने के लिए वहां पर हम लोगों ने मदद दी है। हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं एस जयशंकर ने ये सोशल मीडिया पे ऐलान किया है कि हम लोगों ने उनको 3.5 टन वाटर प्यूरिफिकेशन सप्लाईज, क्लोरीन की टैबलेट्स, ओआरएस के तो अभी वहां पे जो कॉलेरा हुआ है उसी के लिए यहाँ पर, बिकॉज कॉलेरा जाम्बिया में अभी काफी ज्यादा देखने को मिल रहा था। जाम्बिया में इसकी वजह से स्कूल्स भी बंद करने पड़ गए थे, कॉलेरा की इमरजेंसी हो गई थी, जगह जगह पे हैंड वॉश लगाने पड़ गए, ठीक है। ये कॉलेरा की बीमारी वहां पर ऐसा नहीं कि पहली बार आई है, ये काफी बार आपको वहां पे जो है वो देखने को मिलेगी। तो जाम्बिया एक रीजन है, तो जाम्बिया रीजन में आपको ये पूरी एक कॉलेरा की जो एक डिजीज है एक तरीके से वो आपको देखने को मिलेगा। तो जाम्बिया याद रखिएगा, जाम्बिया रीजन हमारे लिए इम्पोर्टेंट है और इंडिया ने जो हेल्प करी है वो हमारे लिए जरूरी बन जाएगा, ठीक है। मतलब जाम्बिया अफ्रीका की एक कंट्री है, ठीक है। इससे जो है मतलब वहां पर काफी ज्यादा जाम्बिया के रीजन में ये बढ़ने लग गया, ठीक है, काफी सारे लोगों की जाने जाने लग गई इसकी वजह से, ठीक है। तो इंडिया ने हेल्प वगैरह यहाँ पे करी। कई लोगों को यहाँ पर सिम्टम्स भी नहीं थे वहां पर कि मतलब ऐसा कुछ है, फिर भी पता नहीं ऐसा क्यों होने लग गया, ठीक है। और वैसे अगर मैं बात करूं तो भाई जाम्बिया में और बाकी रीजन्स में डब्ल्यू एच ओ ने 3 वैक्सीन्स को अप्रूव किया हुआ है जो कि यहाँ पर हम इसके लिए कॉलेरा के लिए लगा सकते हैं। एक वैक्सीन का नाम है डुकोरल, और एक का नाम है सैंचोल, और एक का नाम है यूवीचोल। ये वैक्सीन्स वहां पे मतलब प्रोटेक्शन से लगाई जा सकती है। जाम्बिया जिम्बाब्वे के साथ में ही पड़ता है, ठीक है, मालावी, जिम्बाब्वे वो सब भी है, और वहां पे भी जाने का रिस्क काफी ज्यादा बढ़ गया था। तो ये याद रखिएगा, जाम्बिया के बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ये वाली सारी जो एग्जाम में हमसे बन सकती है। कॉलेरा के बारे में भी आपको मैंने बता दिया, ये भी याद में रखिएगा। वहां पर ये काफी ज्यादा आउटब्रेक हुआ था तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। अभी जैसे अब ये हुआ ना कॉलेरा, ऐसी कुछ टाइम पहले वहीं पर ही एंथ्रेक्स करके भी एक बीमारी है जो वहां पे काफी ज्यादा फैल गई थी, एंथ्रेक्स बीमारी।
ठीक है, तो जाम्बिया लैंडलॉक कंट्री है और यहाँ पर अच्छी खासी आपको इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह काफी प्रोड्यूस किए मिलेंगे। एंथ्रेक्स भी एक बीमारी जो कि सॉइल में पनपती है, जिससे आपको जो है वो एनिमल्स में चली जाती है सबसे ज्यादा, उसके बाद फिर वो ह्यूमंस में भी जाती है, तो ह्यूमंस के पेट को सबसे ज्यादा वो इम्पैक्ट करती है। तो वो एक बीमारी फैली, अब एक और नहीं फैल गई, तो वहाँ पर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है इस चीज को लेकर के, बीमारियाँ काफी ज्यादा फैलती जा रही है उस रीजन में। ठीक है भाई, तो ये भी इंफॉर्मेशन दिमाग में रखिएगा। इंडिया ने यहाँ पर जाम्बिया की कैपिटल जो है लुसाका, वहाँ तक फोन करके वहाँ पे सारी एड्स वगैरह जो है प्रोवाइड किया। आपको मैंने बताया क्या क्या, 3.5 टन वाटर की प्यूरिफिकेशन सप्लाई दी, क्लोरीन की टैबलेट्स दी, ओआरएस के सैशेस दिए कॉलेरा के पेशेंट को ट्रीट करने के लिए। अगर मैं इंडिया में बात करूँ कि कभी इंडिया में भी यह कॉलेरा फैला, तो यस बिल्कुल 1817 में स्टार्ट हुआ था, कई बार ऐसा हुआ है और अस्सी आठ लाख से ज्यादा डेथ हो चुकी है। और जो कॉलेरा है वो एक बैक्टीरिया वाइब्रियो कॉलेरे स्ट्रेन से फैलता है, जिससे पब्लिक हेल्थ काफी ज्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाती है। और इसके लिए कोई आ, मतलब अभी तक कितने केसेस आए हैं ऐसा कुछ अभी तक हमारे पास कोई ऐसा आंकड़ा है नहीं। सरकार ने कॉलेरा को कंट्रोल करने के लिए 2017 में ही जो है वो एक तैयार किया था ending cholera road map to 2030 तक। इसके लिए global task force W H O भी बना चुका है। इंडिया में नेशनल कॉलेरा कंट्रोल प्रोग्राम वगैरह ये सब हो राष्ट्रीय हैजा नियंत्रण प्रोग्राम भी ऑलरेडी चल चुके हैं, जिससे हम लोग इस स्लम एरियाज में काफी ज्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर सके हैं। तो हमने जाम्बिया में को प्रोटेक्शन यहाँ पे दी है, अफ्रीका के साथ रिलेशन अच्छे करने की कोशिश के लिए जाम्बिया को यहाँ पर मदद दी गई है। ठीक है, तो कॉलेरा जो है इस तरीके की एक आपको बीमारी है कि इस बारे में पता होना चाहिए। लाइफ थ्रेटनिंग है, पब्लिक हजार्ड डिजीज हो जाता है, एक्सट्रीमली वायलेंट डिजीज हो जाता है। और कभी भी गलत खाना होता है ना, खराब खाना या खराब पानी, ठीक है, साफ पानी ना होना, साफ खाना ना होना, उसकी वजह से आपको ये डायरिया बनता है। उसके बाद धीरे धीरे करते करते इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन लेके आ जाता है, उसके बाद उसके बाद कुछ टाइम बाद इसमें जान भी जा सकती है। तो लाइफ थ्रेटनिंग इन्फेक्शन का डिजीज होता है, इसमें बहुत जल्दी जो है वो diarrhoea, loose motions, vomiting, leg में क्रैम्प्स होना, वाटरी स्टूल का होना, ये सब चीजें बहुत ज्यादा देखने को मिलती हैं इसके अंदर। तो उसे हम क्या बोलते हैं भाई, कॉलेरा का डिजीज। याद रखिएगा कॉलेरा के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट जो जो आपको मैं बता रही हूँ वो दिमाग में रखिएगा। ऐसे ही इंडिया में B I T, B I T क्या है, बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटीज को यहाँ पर वापस से रिवाइव करने की स्टार्ट करें। जितनी भी बायलैटरल ट्रीटीज होती हैं, बायलैटरल ट्रीटीज का मतलब होता है कि भाई दो देशों के बीच में आप कोई ट्रीटीज को रिवाइव कर रहे हो। दो देशों के बीच बीच में <clears throat> हम क्या कर रहे हैं, <clears throat> ट्रीटीज को रिवाइव कर रहे हैं। तो इंडियन गवर्नमेंट ने बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स की हैं अलग अलग जगह पे। तो बाइलैटरल एरिया मतलब कि दो कंट्रीज के बीच में हम लोगों ने कई बार ऐसा किया कि हमने कुछ ना कुछ यहाँ पर इनिशिएट करा है, ठीक है। तो पहली बार हमने अगर बाइलैटरल ट्रीटी जो इन्वेस्टमेंट के ऊपर की थी वो यूके के साथ करी थी 1994 में। तो धीरे धीरे करते करते हम लोगों ने इसको काफी ज्यादा बढ़ाना शुरू कर दिया। अब हमने यूके के साथ, यूएसए के साथ, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, सिंगापुर, श्रीलंका वगैरह काफियों के साथ इन्वेस्टमेंट ट्रीटीज वगैरह करी है, ठीक है। तो इस तरीके से ये चीज बढ़ती गई। इंडिया में काफी ज्यादा इसके ऊपर डिस्प्यूट भी हुए हैं। ऑस्ट्रेलिया इंडिया की जब हुई थी तब भी डिस्प्यूट हुआ था। काफी सारे क्लेम सेटलमेंट करना, मतलब ऐसा नहीं कि एक बार अगर हमने कोई ट्रीटी साइन कर दी तो बहुत इजीली वो सेटल डाउन हो जाती है, नहीं ऐसा भी नहीं होता। इसके पीछे भी बहुत ज्यादा जो है मतलब कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चीजें छोटी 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 चीजें रहती रहती हैं, ठीक है। तो रेसिप्रोकल अग्रीमेंट होता है एक तरीके से, फॉरेन प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स यहाँ पर एक दूसरे की जगह पे करा जाता है। हम वहाँ पे अगर जो है इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, दोनों कंट्रीज एक दूसरे के साथ फेयर और इक्विटेबल अमाउंट में जो है पूरी तरीके से यहाँ पर रखते हैं। इंडिया ने इसका बहुत ज्यादा प्रॉब्लम भी सही थी जब इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई थी इसके ऊपर लेके। तो ये केस आगे तक भी गया था और इंडियन गवर्नमेंट को बोला गया था कि आप 4.1 billion dollar, million dollar sorry, पे करो यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से प्रॉब्लम्स भी आई, चैलेंजेस भी खूब आते हैं, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ इश्यूज यहाँ पे आते हैं। तो बीआईटी का जो मॉडल है बिल्कुल ठीक है, ठीक है, लेकिन इसका पूरा जो भार होता है वो लोगों के टैक्सेस से ही निकलता है। तो इसको प्रॉपर तरीके से एक बार देख करके हम लोगों को जो है बहुत सारी ऐसी ट्रीटीज है जिसको अब यूज नहीं है या फिर उनको रिवाइज करने की जरूरत है, उसको देखा जाए। जैसे 68 जो है 74 में से 68 ट्रीटीज जो है उनको यहाँ पर टर्मिनेट करा है 2016 के मॉडल के हिसाब से, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो भी रिवाइज करना है उनको रिवाइज करके, जो भी इसको टर्मिनेट करना है उसको टर्मिनेट करके यहाँ पे सोल्यूशन उसका निकालना चाहिए ताकि एफडीआई हमारा और कंट्रोल किया जा सके। वरना क्या है कि भाई एफडीआई तो ऐसे फ्लो होता ही जाएगा, है ना। तो उसको इसको कंट्रोल करने की भी बहुत जरूरत है और हमारे जितने भी फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है उसको भी एक बार दोबारा देखने की जरूरत है और उसकी नेगोशिएट करने की जरूरत है। मतलब कि अगर हम किसी कंट्री के साथ साइन किए हैं, ठीक है साइन किया है, लेकिन उसको नेगोशिएट दोबारा से भी तो करने हैं। वो बहुत पुरानी ट्रीटी अगर चल रही है तो उसको आज के टाइम के हिसाब से नेगोशिएट करने की भी नीड है, ठीक है। तो ये ब्लॉक एक तरीके से है, आप पढ़ सकते हो यहाँ पर, ये एक आर्टिकल है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले आर्टिकल की तरफ। यूएपीए की बेल का डिलेमा। यूएपीए के फुल फॉर्म क्या होती है? अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम।
भारत में ये एक तरीके से आतंकवाद को रोकने का कानून होता है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने इसमें बताया भाई कि बेल अगर देनी है इस कानून के तहत, इस अगर किसी व्यक्ति को इस का, इस एक्ट के तहत अगर जेल में डाला गया तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बताया कि भाई बेल का क्या सिस्टम रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि भाई सेक्शन 43 डी के हिसाब से किसी भी व्यक्ति को जो है तब तक जमानत पर रिहा नहीं किया जाएगा जब तक कि वो अभियोजन को ऐसी रिहाई के लिए आवेदन पर सुनवाई की अनुमति नहीं दी जा सकती। ठीक है, जो भी इसको पब्लिक प्रोसिक्यूटर है वो उस पर सुनने के लिए तैयार नहीं है, तब उनको ये बताना पड़ेगा कि अदालत के सामने ये प्रस्तुत करना होगा कि केवल पुलिस के दावे पर भरोसा करते हुए मानना अनुचित है कि आरोप प्रथम दृष्टया सच है। ठीक है, मतलब ये नहीं मान रहे हो कि आप सिर्फ पुलिस ने ऐसा बोला है तो आप मान रहे हो, मतलब आपको अपने जो पुलिस के आरोप है उसको कहीं कुछ हद तक झूठा साबित करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये बात यहाँ पर किसने बताई है, सुप्रीम कोर्ट ने बोली कि भाई बेल ऐसे ही नहीं दी जाएगी इन मामलों में, अगर आप पे शक है या कुछ भी आपने ऐसा कुछ भी इलीगल एक्टिविटीज में आप इन्वॉल्व हो, अनलॉफुल एक्टिविटीज में हो, तो यहाँ पर इंडिया में अनलॉफुल एक्टिविटीज को प्रिवेंट करने के लिए ही इसको बनाया गया है। इसमें कई बार चेंजेस आए हैं, 2019 में इसको चेंज करके लाया गया था। इसमें बोला था कि भाई इंडिविजुअल शब्द ना लिख करके इसमें आप क्या लिखना शुरू करो, व्यक्तियों को की जगह आतंकवादी घोषित शब्द इस्तेमाल करना शुरू करो। और इसके लिए एक अलग से ट्रिब्यूनल भी बनाएंगे जो उस पर पूरा काम देखेगी और छह महीने के अंतर्गत इसमें रिजल्ट निकालेगी कि वो व्यक्ति यूएपीए के तहत आता है या नहीं आता है, इसका भी रिजल्ट निकाला जाएगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर सरकार ने इसके ऊपर पूरा एक फैसला दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने भी दो जज की एक बेंच बैठ करके पूरा डिसीजन दिया है, बस फेस वैल्यू देख करके नहीं हुआ, हुआ जाएगा, पूरा एविडेंस को यहाँ पर चेक रखा जाएगा, रिकॉर्ड रखे जाएंगे, देखा जाएगा कि भाई वो व्यक्ति पूरा उसमें इन्वॉल्व है भी या नहीं है, उसके ऊपर जो चार्जेस है, जो मामले पर उसके जो आरोप तय हो रहे हैं, उसके बाद अदालत में उसको प्रस्तुत किया जाएगा और उस हिसाब से उस पूरे पर्सन को यहाँ पर देखा जाएगा कि उसको बेल मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए। अगर उसमें उसके रीजनेबल ग्राउंड मिलते हैं, रीजनेबल ग्राउंड का मतलब होता है कि भाई उस व्यक्ति ने जितना जो काम किया उसके ऊपर जो आरोप लगाएगा वो सही है, तब तो ठीक है, अगर आरोप गलत है तो फिर उसको यहाँ पे छोड़ दिया जाए। ठीक है भाई, वटाली निर्णय के बाद एक वटाली जजमेंट आई थी जिसने यहाँ पर बेल के ऊपर बात करी है, राइट। तो अब ये जो पूरा लॉ आया है, ये दिल्ली हाई कोर्ट ने भी इसके बारे में बोला है कि भाई इसके अंदर जो है पूरा एक फाइल अप किया जाएगा। बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी इसके ऊपर जो है वो अपनी जजमेंट रेज करी है यहाँ पर। तो इस तरीके से ये एक पूरा यूएपीए के बारे में है। और साथ ही साथ इस पूरे में डिसएग्रीमेंट अगर होता है, जैसे मान लीजिए अलग-अलग बेंचेस बैठती है, अलग-अलग डिसएग्रीमेंट भी हो जाता है, तब भी यहाँ पर देखा जाएगा कि किस तरीके से इसको सॉल्यूशन निकाला जाए।
सो ये हमारा आर्टिकल था यूएपीए के बारे में, इंपॉर्टेंट था। ऐसे ही हम लोगों का है I R E D A की स्ट्रैटेजी। I R E D A क्या चीज है? Indian renewable energy development agency, ठीक है, जो उनकी अभी हाल फिलहाल में मीटिंग हुई है। रिन्यूएबल एनर्जी आपको मैंने बताया है, रिन्यूएबल रेवोल्यूशन भी चल रहा है, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर कॉस्ट को कैसे रिड्यूस करें रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर, उस पर ध्यान देने के लिए I R E D A, जो कि खुद एक मिनी रत्ना कैटेगरी में आती है, ministry of new and renewable energy के तहत 1987 में बनी थी, ताकि भारत में रिन्यूएबल एनर्जी को प्रमोट किया जा सके, एनर्जी फॉर एवर करके इसको स्थापित किया जा सके। तो I R E D A जो है वो यहाँ पर पूरे तरीके से इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट करें, कैसे रिन्यूएबल रिसोर्सेज को लेकर के आएं, कैसे कंजर्वेशन प्रोजेक्ट करें, तो उस तरीके के कामों के लिए काफी ज्यादा जुड़ी हुई है, ठीक है। इनोवेटिव फाइनेंसिंग जो है वो हम किस तरीके से कर सकते हैं, वो सब यहाँ पे दिया हुआ है। ये काम क्या करती है, क्लियर हो गया ना। इनके फंक्शंस वही हैं जो अभी आपको मैंने समझाया कि हम किस तरीके से इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं in terms of renewable energy. अभी रिसेंटली इन्होंने पंजाब नेशनल बैंक के साथ एक एमओयू भी साइन किया है, जहाँ पे ये रिन्यूएबल एनर्जी के इनिशिएटिव्स लेने के लिए तैयार है पंजाब नेशनल बैंक के साथ मिलके। साथ ही साथ रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट स्टार्ट करना, सक्सेसफुल तरीके से पार्टनरशिप करना, कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट्स तैयार करना, ये सब काम करती है। इनकी मीटिंग जो है वो रिटेल सेक्टर, स्ट्रैटेजीज, इन सब पे ऊपर काम करती है। मेन इतना था कि ये एक, एक ऑर्गेनाइजेशन है, मिनिस्ट्री किसके अंडर आती है, मिनी रत्ना की कैटेगरी में आती है। मेन ये वाले पॉइंट से जो आपको पता होने चाहिए, that's it, इसमें इतना ही पूछा जाता है, ठीक है। अब हम आते हैं आज के क्वेश्चंस के ऊपर। क्वेश्चंस भी हमारे लिए उतने ही जरूरी हैं, जैसे कि डार्क फाइबर। एक डार्क फाइबर जो है एक तरीके से जिसको अनलिट फाइबर, क्योंकि डार्क है ना, लिट नहीं हो रहा, मतलब ये जल नहीं रहा है, तो अनलिट फाइबर है। फाइबर ऑप्टिक केबल की तरह है, इंफ्रास्ट्रक्चर में इस्तेमाल किया जाता है प्राइवेट नेटवर्किंग, नेटवर्क एक्सेस के लिए, जैसे ऑप्टिकल फाइबर हम इस्तेमाल करते हैं ना, ऐसे ही ये एक तरीके का फाइबर है, ठीक है। अनयूज्ड है ये, ठीक है, अभी तक इसको यूज नहीं किया गया है। हाँ, इसको हम यूज कर सकते हैं प्राइवेट नेटवर्किंग, नेटवर्क एक्सेस करने के लिए। लिट फाइबर से थोड़ा सा अलग है, क्यों? क्योंकि एक्टिवली लिट फाइबर से इंफॉर्मेशन चली जाती है और अब इसको यूज नहीं किया गया, ठीक है। ये भी आगे इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए यूज किया जा सकता है, पर फिलहाल इसको यूज नहीं किया गया। क्लियर हुआ? तो ये चीज थी डार्क फाइबर। एक लिट फाइबर हो गया, मतलब जो हम यूज करते हैं ऑप्टिकल फाइबर, एक हो गया डार्क फाइबर। ऐसे ही हमारा सेकंड क्वेश्चन है अभी जो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने यहाँ पर इंट्रोड्यूस करी है स्कीम, जो कि यहाँ पर क्रिटिकल और डीप मिनरल्स जो होंगे उनको एक्सप्लोर करना, उनकी माइनिंग करने से जुड़ी हुई है। तो यहाँ पर भाई ये चीज जो है वो बिल्कुल सही लिखी हुई है। नए तरीके से जो बहुत ही क्रिटिकल मिनरल्स हैं या फिर डीप सीटेड मिनरल्स हैं, बहुत ज्यादा अंदर तक सीटेड मिनरल्स हैं, उनको यहाँ पर एक्सप्लोर किया जाएगा और उसी के अंदर नोटिफाइड प्राइवेट एक्सप्लोरेशन एजेंसीज को ये काम दिया जाएगा डायरेक्टली उन्हीं से ही।
और ये जो है यहाँ पर ये ऑक्शनिंग भी कर सकते हो मिनरल ब्लॉक की आर परमिटेड, मतलब कि यहाँ पर उनको जो भी हमारी ये नोटिफाइड प्राइवेट एक्सप्लोरेशन एजेंसी होंगी जो इसमें मदद करवा रही है मिनिस्ट्री ऑफ माइंस की, वो आगे चल के इसको ऑक्शनिंग भी कर सकती हैं। तो ये है, अगर ये चीजें आगे बढ़ती हैं और हमारे और नए मिनरल्स एक्सप्लोर किए जाते हैं तो इंडिया की मिनरल वेल्थ पे, हमारे पोटेंशियल पे काफी बड़ा इम्पैक्ट पड़ेगा। इससे इंडिया का जो मिनरल कैपेसिटी है, जो हमारी मिनरल्स की है, जैसे अभी नया लिथियम मिला है, कॉपर मिलता है, इतने जितने भी मिनरल्स है उसकी कैपेसिटी और ज्यादा बढ़ेगी। तो ऐसे ही हमारे मिनिस्ट्री ऑफ माइंस को ऐसे नई नई स्कीम्स इंट्रोड्यूस करनी चाहिए ताकि क्रिटिकल तरीके से डीप एक्सप्लोरेशन हो सके। जैसे हम लोग डीप एक्सप्लोरेशन करते हैं ओशंस की, हमने बहुत ओशंस के लिए भी करा है, ऐसे ही हम लोगों को ओशंस के साथ साथ ये जो चीजें हैं, मिनरल्स जैसी जो चीजें हैं, इनको भी और ज्यादा एक्सप्लोर करने की जरूरत है। तो ये है अभी नई scheme, exploration of critical and deep seated minerals. अब ये नोटिफाइड प्राइवेट एक्सप्लोरेशन एजेंसी को काम दे दिया गया है, वही एक तरीके से पूरा एक्सप्लोर करेंगी और वही आगे चल के उसको ऑक्शनिंग में भी लगा सकती हैं, जो भी उन्होंने एक्सप्लोर किया है, जो जो उन्होंने स्वयं से खोज करी है मिनरल्स की, वो उनकी बोली लगाना ऑक्शन होता है ना, वो भी कर सकते हैं। तो यही हमारा मेंस का भी क्वेश्चन है कि भाई अगर ऐसी होती है और हमारे नए मिनरल्स जो है यहाँ पर हमारे सामने आते हैं तो उससे हमारे देश की जीडीपी पे, हमारी इकोनॉमी पे बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ेगा और हमारी मिनरल वेल्थ और ज्यादा इम्प्रूव होगी। तो वो जो इम्प्रूव होगी मिनरल वेल्थ, वो कैसे होगी, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, वो आप लोगों को बताना है। ठीक है भाई, तो ये था आज का आर्टिकल। आपने देखे आज के इंपॉर्टेंट पांच आर्टिकल्स को, इसमें काफी सारे नए नए आपने चीजें पढ़ी हैं, हर बार क्वेश्चन भी कवर करते हो, तो कुल मिला के आप छह सात आर्टिकल डेली के पढ़ लेते हो। तो इन छह सात आर्टिकल्स को आप लोगों ने लिखना है। जैसे मैंने ज्ञानपीठ में गुलजार साहब के बारे में बताया, कैसा अवार्ड कैसा है वो सब बताया, जाम्बिया के बारे में बताया, है ना, बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी के बारे में बताया, यूएपीए के बारे में, आईआरईडी के बारे में। तो ये जितने भी आप फैक्ट्स यहाँ पे पढ़ रही हो, ये सारे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये सारे ही प्रीलिम्स और मेंस दोनों में आपके काम आने वाले हैं। जैसे ज्ञानपीठ है, ये तो चलो प्रीलिम्स में ही काम आएगा। जाम्बिया की जो एड है वो आप मेंस की आंसर राइटिंग जब अभी आती है आईआर की, तो उसमें भी आप इसको ऐड कर सकते हो। ठीक है, बाकी जितने भी हैं ये ज्यादातर इसमें प्रीलिम्स में क्वेश्चन बनेगा, मेंस में आप छोटा मोटा रेलिवेंस के रूप में इसको यूज कर सकते हो। तो ये थे आपके सारे आर्टिकल्स आज के, इनको कवर कीजिएगा। मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।